संस्कृती सुवास बच्चों, जीवन के सर्वांगिन विकास के लिए गीता ग्रंथ अद्बुत है विश्व की 578 भाषाओं में गीता का अनुवाद हो चुका है हर भाषा में कई चिंतकों, विद्वानों और भक्तों ने मिमान साय की हैं और अभी भी हो रही हैं और होती रहेंगी क्योंकि इस ग्रंथ में सब देशों, जातियों, पंथों के तमाम मनुष्यों के कल्यान की अलोकिक सामगरी भरी हुई है गीता विश्व का एक मात्र ऐसा ग्रंथ है जिसकी जयन्ती मनाई जाती है अमेरिकन महात्मा थौरों लिखते हैं प्राचीन युक की सर्वरमनिय वस्तों में गीता से स्रेष्ट कोई वस्तो नहीं है गीता में ऐसा उत्तम और सर्वव्यापी ज्यान है कि उसके रचीता देवता को असंख्य वर्ष हो गए फिर भी ऐसा दूसरा एक भी ग्रंत नहीं लिखा गया है भारतिय मूल की अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री सुनीता विल्लियम्स जो 195 से भी अधिक दिन तक अंतरिक्ष में रहने का विश्वरिकॉर्ट कायम कर चुकी है कहती हैं कि अपने अंतरिक्ष यात्रा में वो भगवत गीता को साथ लेकर गई थी 18 अध्याय एवं 700 श्लोकों में रचित तथा भक्ति, ज्यान, योग एवं निश्कामता आदी से भरपूर या भगवत गीता ग्रंथ विश्व का एक मात्र ऐसा ग्रंथ है जिसकी जयनती मनाई जाती है